नमस्कार आप देख रहे हैं WK News और मैं हूँ आपके साथ शुभम गुपता World Cup 2019 को शुरू होने में कुछ ही घंटों का समय बचा है World Cup 4 साल में एक बार होता है जिसके लिए क्रिकेट फैंस का क्रेज इसको लेकर काफी बढ़ जाता है England और Wales में कल से शुरू हो रहे World Cup की दिवानगी क्रिकेट प्रेमियों की महसूस की जा सकती है लेकिन आज हम क्रिकेट World Cup के बारे में ऐसी जानकारी आपसे शेयर करने जा रहे हैं जो आपको शायद नहीं पता होगी Cricket World Cup का इतिहास 44 साल पुराना है लेकिन आप ये बाद जान हैरान हो जाएंगे कि पुरिश क्रिकेट World Cup शुरू होने से पहले महिलाओं का क्रिकेट World Cup खेला गया था जो कि 20 जून 1903 में चालू हुआ था और England की महिलाओं ने इस World Cup को अपने नाम किया था इस World Cup में 7 टीमों ने हिस्सा लिया था लेकिन एक चीज़ हम आपको और बता देना चाहते हैं कि इस World Cup को शुरू करने के लिए England के ही एक वेपारी जैक हैवर्ड ने 40,000 पाउंड डोनेट किये थे जिससे कि World Cup शुरू किया जा सके इस चुरूनरमेंट में राउंड रॉबिन मेथट का इस्तमाल किया गया था जिसमें कि England की महिलाओं ने लगता 6 मैच जीतने के बाद फाइनल में जगा बनाई और और उस्ट्रेलिया को 92 रनों से हरा कर परमिंगम के एच बेस्चन क्रिकेट ग्राउंड में पहली ट्रोफिय उठाई ठीक महिलाओं के क्रिकेट वल्लकप होने के 2 साल बाद 7 जून 1975 में पहला पुरुष क्रिकेट वल्लकप का आयोजन हुआ 1931 तक कई खेलों की जैसे रोइंग, बोल्स, लेक्रोस और फिल्ड होकी की चेंपिनशिप की शुरुआत हो चुकी थी लेकिन ICC की ओर से आयोजित पहला क्रिकेट वल्लकप वास्तव में महिलाओं से जुड़ा था 1973 में पहली बार वुमेंज क्रिकेट वल्लकप का आयोजन हुआ और फिर 28 जुलाई 1973 को एच बेस्चन में HRH प्रिंसेज एनेने इंग्लैंड को वुमेंज ट्रोफी सोपी थी और इसके बाद पुरुशों के पहले वल्लकप क्रिकेट टुर्नमेंट का आयोजन किया गया जो कि जून 1975 में इंग्लैंड में खेला गया हाला कि वंडे क्रिकेट की शुरुआत इससे चार साल पहले ही हो चुकी थी ICC Cricket के शुरुआदी तीन World Cup का आयोजन इंग्लैंड में ही हुआ लेकिन इसके बाद 1987 के टूर्णमेंट से World Cup का आयोजन दूसरे देशों में भी कराये जाने लगा World Cup के इतिहास से जूड़ी इस जानकारी के बारे में आप क्या सोसते हैं? और World Cup से जूड़ी पलपल की जानकारी को जानने के लिए चैनल से जूड़े रहे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट and शेर ज़रूर करें धन्यवाद